आज हम बात करेंगे कि आपको बार बार अपने SP का नाम क्यों दिखाई दिता है उसका मीनिंग क्या होता है देखो कई बार ना हमें अपने SP का नाम हर जगा दिखाई दिने लगता है अगर आपके साथ भी हो रहा है तो एक बहुत बड़ा positive sign universe की तरफ से आपके लिए है तो as a sign इसे accept करो कि वो person आपको बहुत ज़्यादा miss कर रहा है उसके दिल और दिमाग पे आप हो और वो आपको unconditional miss कर रहा है universe आपके सामने as a norm उनका लेकर आ रही है as a sign समझो उसे और aware कर रही है universe आपको कि वो person आपको miss कर रहा है इसलिए आपको उनका नाम बार बार दिखाई दे रहा है और ये तब भी होता है जब आप उन्हें manifest कर रहे होते हो उनके लिए आपको एक भी techniques यूज कर रहे हो तो universe आपको ये बता रहे होते हैं कि आपकी manifestation है जो वो on the way है वो आपकी life में attract होने वाले हैं अगर आप उनका message manifest कर रहे हो तब भी आपके साथ ये हो सकता है call manifest कर रहे हो तब भी आपको उनका नाम दिखाई दे सकता है अगर आप उनके commitment, sorry commitment के लिए कोई भी technique यूज़ कर रहे हो तब भी आपको as a sign उनका नाम दिखा रही देना शुरू हो जाता है तो universe की तरफ से ये आपके लिए sign होता है कि वो जो भी आप चीज़ manifest कर रहे हो वो आपके life में attract होने वाली है कभी कभी ना हम ऐसा भी होता है हमारे साथ की शायद जब हम एक रिष्टे में होते हैं तो उन्होंने हमारे साथ कोछ ऐसा किया होता है जो चीज़ को हम अपने दिमाग में लेकर बैट जाते हैं और उस चीज़ को सोच कर हम बार बार hurt होते रहते हैं उस चीज के कारण भी ना वो चीज हमें पकड़ कर बैठ चाती है और हम अंदर से बहुत ज़दा हर्ट होने लगते हैं इसलिए भी वो चीज हमें इतना अंदर से कमजोर कर देती है इतना हर्ट कर देती है कि उस परसुन का नाम हमें दिखाई देना ही लगता है जिसने हमें ह होता है कि उस person को माफ करो और अपनी life में आगे बढ़ो वह sign भी आप as a growth के some growth के लिए समझ कर आगे बढ़ सकते हो कि उस person ने आपको बहुत कुछ दिया है बस समझने की जरूरत है क्योंकि हर बार उस person ने सिर्फ आपको heart नहीं किया होगा कभी न कभी उसने आपके साथ अच्छे moments भी spend किये होते हैं तो universe यही कहते है कि उस person को माफ करो और अपनी life में आगे बढ़ जाओ या यह भी हो सकता है कि आपको उनका नाम दिखाई दिना शुरू होता है ना तब वो person आपको love vibration बेज रहे होंगे या आपके लिए कोई techniques यूज कर रहे होंगे कि आप उनकी life में attract हो उस person को यह realize हो गया हो कि आप उनके लिए best हो तब भी वो person आपके लिए कोई techniques यूज कर सकते हैं कोई आपको love vibration बेज सकते हैं आपको heal करने के लिए कोई भी practice कर सकते हैं तब भी आपको उनका नाम दिखाई देने लगता है कि वो universe आपको ये show करवाते हैं कि वो person आपकी life में manifest होना चाहता है या वो person आपको आपको उनकी life में attract करना चाहता है इसलिए भी आपको नाम बार बार दिखाई देने लगती हैं और एक बहुत बड़ा साइन ये भी होता है जो युनिवर्स आपको देती है उनका नाम दिखाई देखकर कि ये confirm करती हैं कि वो सिर्फ आपके हैं आप जो भी techniques यूज कर रहे थे उनके लिए जो भी आपकी लाइफ में attract होने के लिए ready होती है तो ये भी एक युनिवर्स का बहुत बड़ा साइन होता है अब भी ना जब भी आपको उनका नाम दिखाई दे तो हमेशा magical word thank you का use करना है और बोलना है कि thank you universe is done thank you thank you thank you ऐसे करते ही ना universe को भी लगीगा कि आप उनका जो sign आप universe दे रहे थे आपको वो आप समझ गए है अब वो चीज़ आपको देने के लिए universe ready है वो चीज़ थोड़े time तक आपकी life में आ जाती है और आपकी जो manifestation होती है वो complete हो जाती है so sign को समझ कर उस पर believe करना शुरू करो because your manifestation is your command क्योंकि आप जो बोलते हो ना आपकी manifestation ही आपकी command होती है और जो आपने बोल दिया उस universe ने उसे accept कर लिया और वो चीज़ आपकी life में आने के लिए ready हो जाती है तो आज से जब भी आपको अपने SP का नाम दिखाई दे हमेशा magical word thank you का यह आपको use करना है और बोलना है कि thank you universe is strong thank you thank you thank you और वो चीज़ आप attract कर लोगे आप manifest कर लोगे thank you so much for your beautiful sport thank you thank you thank you